बच्चों, आज के ऑनलाइन क्लासेस में आपका स्वागत है। कल के वीडियो में हमने पाठ ग्यारहवा पढ़ा था, बाल गीत। आज मैं आपको पढ़ाऊंगी लिंग। अब आप कहेंगे लिंग क्या होता है, तो लिंग के बारे में हम जानकारी देंगे। लिंग होते हैं दो तरह के, पुल्लिंग और स्त्रीलिंग। इसके ज़रिए हम पता लगा सकते हैं कि वो वस्तु पुल्लिंग है या स्त्रीलिंग। तो संज्ञा के जिस रूप से किसी व्यक्ति या वस्तु की पुरुष अथवा स्त्री जाति का बोध होता है उसे लिंग कहते हैं। यानी हमें पता चलता है कि ये लड़का है या लड़की है, ये क्या कहलाता है, लिंग। जैसे अगर मैं बोलूं बेटा, तो बेटा बोलते ही आपको पता चल जाएगा कि ये किसी लड़के के बारे में है। और अगर मैं बोलूं बेटी, तो आपको पता चल जाएगा कि यह एक स्त्रीलिंग शब्द है, बेटी। कुछ इसी प्रकार के लिंग के बारे में मैं आपको जानकारी दूंगी, आप ठीक से देखेंगे। माता, माता का लिंग क्या होता है? पिता। माता, पिता। बहन, भाई। बहन स्त्रीलिंग शब्द है और भाई पुल्लिंग शब्द है। पुल्लिंग शब्द मतलब जो पुरुष जाति का बोध कराता है। लड़की, लड़का। लड़की, लड़का। पुत्री, पुत्र। पुत्री, पुत्र। पत्नी, पति। पत्नी का स्त्रीलिंग, पत्नी का पुल्लिंग क्या होगा? पति। गाय, बैल। गाय का पुल्लिंग होगा बैल। बकरी, बकरा। सिंहनी, सिंह। घोड़ी, घोड़ा। नौकरानी, नौकर। मुर्गी, मुर्गा। बालिका, बालक। तो ये थे पुल्लिंग और स्त्रीलिंग शब्द। आगे देखिए, कुछ और पुल्लिंग और स्त्रीलिंग शब्द मैं आपको बताऊंगी। नर, नारी। नर, नारी। बच्चा, बच्ची। बच्चा, बच्ची। मामा, मामी। मामा, मामी। चाचा, चाची। चाचा का स्त्रीलिंग क्या होगा? चाची। घोड़ा, घोड़ी। बूढ़ा, बूढ़ी। बंदर, बंदरिया। डिब्बा, डिब्बी।
नौकर, नौकरानी, मेहतर, मेहतरानी, पंडित, पंडिताइन, सुनार, सुनारिन, माली, मालिन। तो ये थे कुछ पुल्लिंग और स्त्रीलिंग शब्द। पुल्लिंग शब्द जिनसे पुरुष जाति का बोध होता है और स्त्रीलिंग शब्द जिससे स्त्री जाति का बोध होता है। कुछ और शब्द आप मेरे साथ देखेंगे। शेर, शेरनी, शेर, शेरनी, मोर, मोरनी। मोर का स्त्रीलिंग क्या होगा? मोरनी। भील, भीलनी, भील, भीलनी। ऊंट, ऊंटनी, ऊंट, ऊंटनी। हाथी, हथिनी, हाथी, हथिनी। शिष्य, शिष्या। अगर लड़का है तो शिष्य और अगर लड़की है तो शिष्या। छात्र, छात्रा। पुत्र, पुत्री। गायक, गायिका। देव, देवी। बालक, बालिका। अध्यापक, अध्यापिका। श्रीमान, श्रीमती। तो ये थे कुछ पुल्लिंग और स्त्रीलिंग शब्द। आगे देखेंगे। मोर, मोरनी, मोर, मोरनी। बालक, बालिका, बालक, बालिका। अध्यक्ष, अध्यक्षा। पुरुष है तो अध्यक्ष और महिला है तो अध्यक्षा। भाई, बहन। मोटा, मोटी। सुत, सुता। पुत्र है तो सुत और पुत्री है तो सुता। पंडित, पंडिताइन, पंडित, पंडिताइन। नाना, नानी, नाना, नानी। दास, दासी, दास, दासी। शेर, शेरनी, शेर, शेरनी। कवि, कवयित्री, कवि, कवयित्री। तो ये थे स्त्रीलिंग शब्द। अब आगे देखेंगे। आगे हमें चोर, चोरनी, चोर, चोरनी। फूफा, बुआ, फूफा, बुआ। तपस्वी, तपस्विनी, तपस्वी, तपस्विनी। अगर पुरुष है तो तपस्वी और कोई स्त्री तपस्या कर रही है तो तपस्विनी। तेजस्वी, तेजस्विनी, तेजस्वी, तेजस्विनी। जाट, जाटनी, जाट, जाटनी। नायक, नायिका, नायक, नायिका। नाई, नाइन।
नाई नाइन, नाती नातिन, नाती नातिन, नेता नेत्री। पुरुष है तो नेता और स्त्री है तो नेत्री। आगे देखिए, पिता माता, पिता माता, गायक गायिका, गायक गायिका, धोबी धोबिन, धोबी धोबिन, माली मालिन, माली मालिन, मोर मोरनी, मोर मोरनी, लड़का लड़की, लड़का लड़की, गुड्डा गुड़िया, गुड्डा गुड़िया, नर नारी, नर नारी, चूहा चूहिया, चूहा चूहिया, पुरुष स्त्री, मास्टर मास्टरनी, बेटा बेटी, नौकर नौकरानी, हाथी हथनी, हाथी हथनी, बेटा बेटी, छात्र छात्रा, पति पत्नी, बालक बालिका, बालक बालिका, शेर शेरनी, शेर शेरनी, बैल गाय। बैल का स्त्रीलिंग क्या होगा? गाय। कुत्ता कुतिया, कुत्ता कुतिया। अब ये देखिए, एक चार्ट बना के हमारे सामने दिया गया है। बेटा का बेटी, बेटा का बेटी, बच्चा का बच्ची, बच्चा का बच्ची, भाई का बहन, भाई का बहन। अब यहाँ पे हमें स्त्रीलिंग शब्दों को पुल्लिंग शब्दों से मिलान करना है। अब आप तो स्त्रीलिंग पुल्लिंग पहचान गए होंगे। तो पहला शब्द क्या दिया गया है? मुर्गा। पहला शब्द क्या दिया गया है? मुर्गा। अब मुर्गा देखिए, मुर्गा का स्त्रीलिंग क्या होगा? मुर्गी। अब मुर्गी कहाँ लिखा हुआ है? ये देखिए, ये यहाँ मुर्गी। दादा का दादी, दादा का दादी, बेटा का बेटी। बेटा का स्त्रीलिंग क्या होगा? बेटी। सेठ सेठानी, सेठ सेठानी, शिक्षक शिक्षिका। तो इस तरीके से आप भी स्लेट पर एक तरफ पुल्लिंग और एक तरफ स्त्रीलिंग शब्दों को लिखकर मिलान करके अभ्यास कर सकते हैं।
अब इसी प्रकार हमें इसमें स्त्रीलिंग शब्दों को पुल्लिंग शब्दों से मिलाना है। देखिए, राजा, राजा का स्त्रीलिंग क्या होगा? रानी। राजा का स्त्रीलिंग क्या होगा? रानी। इसी प्रकार आगे देखिए, माता, माता का स्त्रीलिंग क्या होगा? पिता। माता का पिता। बुढ़ा, बुढ़ी। बुढ़ा का स्त्रीलिंग क्या होगा? बुढ़ी। लड़का, लड़की। लड़का, लड़की। महोदय, महोदया। महोदय, महोदया। तो इस तरीके से आपको भी अपनी स्लेट पर, कॉपी पर इनको लिखकर अभ्यास करना है। अब आगे देखिए, प्रत्येक पंक्ति में से एक शब्द का लिंग अन्य शब्दों से भिन्न है, हमें उसे खाली जगह पर लिखना है। जैसे कौवा, तोता, कोयल और मुर्गा। इसमें से देखिए कौवा, तोता और मुर्गा ये तो पुल्लिंग शब्द है और एक कोयल जो है वो स्त्रीलिंग शब्द है, इसलिए अलग लिंग कौन सा हुआ? कोयल। कौन सा हुआ? कोयल। इसी प्रकार अगला देखिए, धोबी, ग्वालिन, लुहार, चमार। तो इसमें से धोबी, लुहार, चमार ये सब पुल्लिंग शब्द है और ग्वालिन यह एक अलग शब्द है, तो स्त्रीलिंग शब्द कौन सा हुआ? ग्वालिन। अब तीसरा देखिए, इमली, आम, केला और संतरा। इसमें आम, केला और संतरा ये तो पुल्लिंग शब्द है और इमली जो है वो स्त्रीलिंग शब्द है, इसलिए इमली अलग शब्द हुआ। आगे देखिए, बाबा, दादा, नाना और दादी। तो बाबा, दादा, नाना ये तीनों तो पुरुष है और दादी क्या है? स्त्रीलिंग, तो दादी अलग शब्द हुआ। आगे देखिए, चम्मच, कटोरी, थाली, डिबिया। अब इसमें चम्मच, कटोरी, थाली और डिबिया, इसमें से कौन सा स्त्रीलिंग शब्द है? डिबिया। बाकी चम्मच, कटोरी, थाली ये पुल्लिंग शब्द है। इस तरीके से हम और अभ्यास कर सकते हैं। अब आगे देखिए, इसमें हमें रेखांकित यानी रेख जिन शब्दों के नीचे रेखा खींची गई है ना, और शब्दों का लिंग बदलना है। जैसे पहला है, पापा मुझे बहुत प्यार करते हैं। इसमें पापा के नीचे लाइन खींची गई है, तो पापा का स्त्रीलिंग क्या होगा? मम्मी।
तो मम्मी मुझे बहुत प्यार करती है। पापा का स्त्रीलिंग क्या होगा? मम्मी। दूसरा शब्द देखिए, शेर ने हिरण का शिकार किया। अब शेर पुल्लिंग शब्द है और शेर के नीचे लाइन खींची गई है तो शेर की जगह स्त्रीलिंग क्या होगा? शेरनी। क्या होगा? शेरनी। तो पूरा वाक्य क्या बनेगा? शेरनी ने हिरण का शिकार किया। आगे तीसरा देखिए, मामा ने गौरी के लिए मिठाई लाई। मामा पुल्लिंग शब्द है और लाई तो स्त्रीलिंग के लिए उपलब्ध होता है, तो मामा की जगह क्या आएगा? मामी। मामी ने गौरी के लिए मिठाई लाई। अगला देखिए, दादाजी पौधे को पानी दे रहे हैं। दादाजी स्त्रीलिंग शब्द है, दादा का स्त्रीलिंग क्या होगा? दादी। तो दादी जी पौधे को पानी दे रही हैं। आगे, शिक्षक स्कूल में पढ़ा रहे हैं। तो शिक्षक का स्त्रीलिंग क्या होगा? शिक्षिका। शिक्षक का स्त्रीलिंग क्या होगा? शिक्षिका। तो इस तरीके से अलग-अलग प्रकार से आप स्त्रीलिंग और पुल्लिंग शब्दों की पहचान कर सकते हैं और अलग-अलग अभ्यास के माध्यम से आप इसके बारे में और जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। धन्यवाद।